नमस्कार, मैं कमलेश जादवानी आपका Vyapaar Vishwa चैनल में स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम आपके साथ car wash power spray formula share कर रहे हैं। जैसे कि आपको पता है, Vyapaar Vishwa चैनल आपको मैन्युफैक्चरिंग करते समय कम इन्वेंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाकर रॉ मटेरियल की सही इस्तेमाल करने की आदत को बढ़ावा देता है। आज का वीडियो इसी दिशा में हमारा प्रयास है। आज के वीडियो में मात्र चार रॉ क्वालिटी रॉ मटेरियल का इस्तेमाल कर high quality product with medium price product बनाकर अपना मुनाफा बढ़ाएं। वीडियो से जुड़े रहें और अपना ज्ञान बढ़ाएं। जुड़ेगा भारत तभी तो बढ़ेगा भारत। आज के वीडियो में हम चार पॉइंट्स पर बात करेंगे। मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होने वाले केमिकल के नाम, flow chart for manufacturing preparation, इस्तेमाल होने वाले केमिकल की मात्रा और सबसे अंत में देखेंगे केमिकल इस्तेमाल करने की वजह। इसमें सबसे पहला रॉ मटेरियल आता है आर ओ वाटर। सेकंड, कोई भी अनायनिक सर्फेक्टेंट जो आपके पास अवेलेबल होगा। अनायनिक सर्फेक्टेंट के जो भी आपके पास अवेलेबल होंगे उसके कुछ नाम मैं शेयर कर रहा हूँ, आप उसमें से कोई भी इस्तेमाल कर ये प्रोडक्ट बना सकते हैं। नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट, यह एक कॉमन नेम दे रहा हूँ। नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट के भी जितने भी टाइप है यह भी आने वाले वीडियो में मैं बताऊंगा, वीडियो से जुड़े रहें। टेट्रा पोटेशियम पायरोफॉस्फेट, यह लास्ट वाला रॉ मटेरियल है। ये हो गए रॉ मटेरियल्स। अब रॉ मटेरियल के साथ में आपको फ्लो चार्ट भी जान लीजिए, कौन सी स्टेप में कौन सा केमिकल डालना है। सबसे पहले आरओ वाटर में टेट्रा पोटेशियम पायरोफॉस्फेट लीजिए, इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। डिजॉल्व हो जाने के पश्चात कंटिन्यूस स्टरिंग स्टार्ट रखें। उसके बाद उसमें अनायनिक सर्फेक्टेंट वेट कर कर पोर्शन वाइज स्लोली एडिशन करना है। यह एडिशन करते हुए आपको कांस्टेंट स्टरिंग स्टार्ट रखना है। यह जब विजुअली इंस्पेक्शन हो जाए, यह अच्छे से मिक्स हो चुका है, उसके बाद में उसमें नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट जो भी आपके पास अवेलेबल होगा आप उसे एडिशन कीजिए। यह एडिशन पोर्शन वाइज और कंटिन्यूस स्टरिंग के साथ करना है। जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद आपको जो लिक्विड मिलेगा वह क्लियर ब्राइट सॉल्यूशन होगा। इस सॉल्यूशन को आपको कंटिन्यूस स्टरिंग चालू रखना है। उसके बाद इस सॉल्यूशन को आपको 40 टू 50 डिग्री सेल्सियस तक थोड़ा हीटिंग करना है। जब यह हीटिंग हो जाएगा, 40 डिग्री 50 डिग्री से ज़्यादा हीटिंग नहीं करना है। 40 डिग्री जब यह हीटिंग हो जाएगा उसके बाद में यह क्लियर सॉल्यूशन अच्छे से आपको ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन दिखने चालू हो जाएगा। उसके बाद यह सॉल्यूशन आप कूल कर उसे फिलिंग और पैकिंग के लिए रेडी हो चुका है। यह आपको यहाँ पर सिर्फ एक एडिशनल ध्यान देना है।
अगर आप इसको ज़्यादा हीट करेंगे तो इसका परफॉर्मेंस डाउन होगा। 40 से 50 डिग्री सेल्सियस तक ही इसको हीट करना है और यह जब कूल हो जाएगा उसके पश्चात ही इसको फिलिंग करना है, इतना याद रखें। यह जो लिक्विड है इसका डोसेस आपको बता दूं मैं, 20 से 30 ग्राम एक लीटर वाटर में डिजोल्व कर उसके पश्चात आप इसको स्प्रे गन में इस्तेमाल कर सकते हैं। यह ये आपको 20 टू 40 डिग्री सेल्सियस सराउंड इन्वायरमेंट का होगा, उसमें यह काम करेगा। अब आते हैं एक, एक किलो बैच बनाने के लिए कितना रॉ मटेरियल इस्तेमाल होगा। उसमें आर ओ वाटर यह 860 ग्राम लगेगा, टेट्रा पोटेशियम पायरोफॉस्फेट यह 50 ग्राम लगेगा, अनायनिक सर्फेक्टेंट यह 40 ग्राम लगेगा। अनायनिक सर्फेक्टेंट में आपको अमोनियम लॉरिल सल्फेट या sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sarcosinate, sodium myreth sulphate, sodium laureth sulphate, sodium stearate, sodium lauryl sulphate, alpha olefinic sulphonate, ammonium laureth sulphate, इनमें से जो भी होगा आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह मैंने यहाँ पर कॉमन अनायनिक सर्फेक्टेंट का नाम लिखा है। इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल होगा आप उसको वेट कर कर किसी एक को मेजर कर कर आप उसे इस्तेमाल करें। अब आता है next ingredient non ionic surfactant. यह 60 ग्राम लेना है। कुछ नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट के मैं एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, इनमें से कोई भी एक इस्तेमाल कर आप आपका प्रोडक्ट बना सकते हैं। Coco glucoside, lauryl glucoside, polysorbate, sorbitan, trioxane X, 100 tween 80, cetyl alcohol, cocoamamido diethylamine, nonoxynol 9, N P nine, decyl glucoside, alkyl polyglucoside, octyl glucoside, oleyl alcohol, oleyl cetyl alcohol, इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल होगा आप उसका इस्तेमाल कर 60 ग्राम ही लेना है। एक बार एक ही अनायनिक सर्फेक्टेंट और एक नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट का इस्तेमाल करना है। जो आप बताए केमिकल इस्तेमाल करने की वजह देखिए, इसमें आपको पहला है आर ओ वाटर, यहाँ पर डायलुएंट या सॉल्वेंट के तौर पर इस्तेमाल किया है। टेट्रा पोटेशियम पायरोफॉस्फेट यह यहाँ पर चिलेटिंग एजेंट और प्रिजर्वेटिव के तौर पर इस्तेमाल किया है। नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट यहाँ पर सर्फेक्टेंट, सोल्यूबलाइजर और हाइड्रोट्रोप प्रॉपर्टीज़ के लिए इस्तेमाल किया है। नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट यहाँ पर डिटर्जेंसी प्रॉपर्टी के लिए इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने कॉमन नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट और अनायनिक सर्फेक्टेंट के नाम लिखे हैं। इनमें से जो भी आपके पास एक अवेलेबल होगा उसका एक एक का इस्तेमाल कर इस प्रोडक्ट को बनाएं। इस वीडियो में अगर आपको किसी पॉइंट पर इंफॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, मैं उस पर काम कर कर रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। वीडियो से जुड़े रहें, like करें, शेयर करें, subscribe करें और ज्ञान का ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो इसके लिए ये शेयरिंग करते रहें। Thank you very much for watching our video.